नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो PAN card को Aadhar card से link करने के लिए सरकार ने 31 march 2023 का समय दिया है। अगर आप 31 march 2023 तक एक हज़ार रुपये का जुर्माना देकर के अपने PAN card को Aadhar card से link कर लेते हो तो आपका PAN card जो है सक्रिय रहेगा। लेकिन अगर आप 31 march 2023 तक Aadhar card को PAN card से link नहीं कर पाते हो तो आपका PAN card परमानेंटली निष्क्रिय हो जाएगा। इसके साथ साथ आपको दस हज़ार रुपये तक का जुर्माना देना पड़ सकता है। तो आज के इस video में हम जानेंगे कि अगर आपने अपने PAN card को Aadhar card से link करा लिया है तो कैसे आप चेक करेंगे कि आपका PAN card Aadhaar card से link हुआ है या नहीं हुआ है। तो उसके लिए मैं आपको ले चलता हूं मोबाइल की स्क्रीन पर और सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद में आपको क्रोम के सर्च बार में लिखना है income tax, ठीक है, income tax लिख करके आपको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद में आपको यहाँ पर income tax की ऑफिशियल वेबसाइट नज़र आएगी। यहाँ पर मैं मार्क कर देता हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है होम income tax department, तो आपको होम income tax department पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आप जो है income tax की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे और इस वेबसाइट का link मैं video के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहां पर भी आप क्लिक करके डायरेक्टली यहां पर आ सकते हो। आपको क्या करना है, ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन दिया है, मैं मार्क कर देता हूँ, link Aadhaar स्टेटस, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद में आप इस वाले पेज पर आ जाओगे। यहाँ पर दो कॉलम दिए हैं। ऊपर वाले कॉलम में आपको अपना PAN number भरना है और नीचे वाले कॉलम में आपको Aadhar number भरना है और भरने के बाद में आपको व्यू link Aadhaar status इस पर क्लिक कर देना है। तो मैं PAN number और Aadhar number यहाँ पर भर देता हूँ। मैंने यहाँ पर अपना PAN number भर दिया है और Aadhar number भर दिया है और नीचे नीली पट्टी में व्यू link Aadhaar status इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते ही यहाँ पर देखिए एक मैसेज आ गया है, मैं आपको पढ़ के द-, सुना देता हूँ। Your PAN number दिया है यहाँ पर, PAN number is already link to given Aadhaar, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो PAN number है वो ऑलरेडी Aadhar card से link है। तो इस तरह आप Aadhaar pan linking status check कर सकते हो। video आपको पसंद आया हो तो video को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाएं। फिर मिलता हूं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।